दोस्तों मैं अनीश एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस नई वीडियो में। दोस्तों आज आपके लिए मैं एक ऐसी नई वीडियो लेके आया हूं जिसमें हम बात करने वाले हैं कि जो फंड आपने इन्वेस्ट किया है एलपीएन टोकन में, उस फंड को आप सिक्योर कैसे रख सकते हो, किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है जब आप इन्वेस्ट कर लेते हो एलपीएनटी में। तो वीडियो को एंड तक देखना और कोई भी पार्ट आप इस वीडियो का स्किप करके मत देखना, क्योंकि इस वीडियो में टोटल मैं आपको पांच गलतियां ऐसी बताने वाला हूं कि जो हर एक नया इन्वेस्टर है वो कर ही देता है। तो जो पांचवी गलती होगी दोस्तों, आप उसको आप ध्यान से देखना कि आखिरकार वो कौन सी गलती है जिसके कारण आपका जो फंड है वो आपका यहाँ पर बर्बाद हो सकता है।
है।
देखिए यहाँ पर पांच गलतियां हैं जो मैं आपको बताने वाला हूं। तो पांचवी गलती है जो आपको सुनते जाना है कि वो आखिरकार पांचवी गलती कौन सी है। तो उससे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहली गलती के बारे में। जब भी यहाँ पर कोई नया इन्वेस्टर एलपीएन टोकन में इन्वेस्ट करता है, सबसे पहले वो अपना एक अकाउंट क्रिएट करता है गूगल क्रोम पर, जो एलपीएन टोकन की ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर जाकर। उस समय वहां पर ऑप्शन आता है ईमेल आईडी फिल करने का। अब जो भी नया इन्वेस्टर होगा वो ईमेल आईडी फिल कर लेता है। फिल करने के बाद ओटीपी आता है उसकी ईमेल आईडी पर, ओटीपी को वो वहां पर फिल कर देता है और उसका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुल क्रिएट हो जाता है। अब इसके बाद जो प्रोसेस शुरू होता है वो दोस्तों ये होता है, आपको उसका जो ईमेल आईडी है और प्लस पासवर्ड है ईमेल का, आपको उसको सिक्योर करके या फिर आप इसको किसी नोटबुक में लिख सकते हो, क्योंकि जो भी काम आपका आगे होने वाला है वो आपका आपकी ईमेल आईडी के साथ अटैच होगा। यानी जो भी ओटीपी आएगा विड्रॉल करते टाइम या फिर आपकी जो भी अमाउंट आप ट्रांसफर करोगे तो जो भी ओटीपी आएगा, जो भी इंफॉर्मेशन आएगी वो आपकी उसी ईमेल आईडी पर आएगी जो आपने वहां पर साइन अप करते समय डाली थी। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ईमेल आईडी का जो पासवर्ड है उसको भूल जाते हैं। भूलने के बाद यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है हर एक इन्वेस्टर को। तो सबसे पहली गलती आपको ये नहीं करनी है, आपको उसका ईमेल आईडी का पासवर्ड संभाल के रखना है और ईमेल आईडी को भी आपको संभाल के रखना है। तो यहाँ पर दूसरी गलती के बारे में हम बात कर लेते हैं। दूसरी गलती दोस्तों ये आती है, जो यहाँ पर देखिए एलपीएनटी का जो एक अकाउंट नंबर होता है और पासवर्ड होता है, जब आप यहाँ पर साइन अप कर लेते हो, साइन अप करने के बाद एलपीएनटी का अकाउंट नंबर और उसका जो पासवर्ड है वो आपकी ईमेल आईडी पर यहाँ पर ट्रांसफर हो जाता है, यानी सेंड कर दिया जाता है एलपीएनटी प्रोजेक्ट की तरफ से। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, एलपीएनटी का जो अकाउंट नंबर आया है उसको और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था वो आपका ईमेल पर शो करेगा, उसको भी आपको क्या करना है, सिक्योर करके रखना है। ना ही तो आपको उसका पासवर्ड किसी के साथ शेयर करना है, क्योंकि अगर आप ये चीज़ें करते हो तो आपका जो फंड है वो आपका लॉस हो सकता है। तो कोशिश करनी है आपको जो भी अकाउंट नंबर है और जो पासवर्ड है उसको आप किसी नोटबुक में लिख कर रख सकते हो, क्योंकि फ्यूचर में अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप उस नोटबुक से देख सकते हो कि जो आपका एलपीएनटी का जो अकाउंट नंबर है वो क्या था और उसका जो लॉगिन पासवर्ड था वो क्या था। बात करते हैं तीसरी गलती के बारे में जो यहाँ पर जो एक आम इन्वेस्टर वो कभी ना कभी कर ही देता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर Lpnt wallet में जो भी आपका फंड आता है, यहाँ पर हर महीने आप कह सकते हो कोई अप्रेजल आता है, आपका स्टेकिंग रिवॉर्ड आता है, या फिर कोई भी आपका फंड आता है प्रोजेक्ट की तरफ से, वो आपका Lpnt wallet में आता है। अब आपको इसको विड्रॉल करना है तो आप किसी एक्सचेंज पर ले जाकर इसको विड्रॉल करते हो। तो सबसे पहले काम आपको ये करना है, अगर आप किसी भी एक्सचेंज पर इसको ट्रांसफर करना चाहते हो इस अमाउंट को, तो सबसे पहले आपको उस एक्सचेंज के बारे में उसकी जो टर्म एंड कंडीशन है उसको रीड करना है, उसी के बाद आपको आपका जो फंड है उसको ट्रांसफर करना है। तो यहाँ पर देखिए लोग क्या करते हैं गलती, यहाँ पर देखिए जो पता आपको LPNT चार एक्सचेंज पर लिस्टेड है। सबसे पहला आता है हमारा Probit global exchange, दूसरा आता है हमारा Buyucoin, तीसरा आता है हमारा कॉइन बाजार और चौथा जो एक्सचेंज आता है वो आता है हमारा बिट्रेक्स ग्लोबल। तो यहाँ पर देखिए जो BEP20 है वो हमारा सिर्फ अभी दो ही एक्सचेंज पर सपोर्ट करता है। सबसे पहला आपका कॉइन बाजार है और सेकंड आपका यहाँ पर Probit ग्लोबल है। Buyucoin और बिट्रेक्स पर BEP20 अभी सपोर्ट नहीं करता है। तो देखिए यहाँ पर लोग क्या कर रहे हैं, कोई Buyucoin पर अगर ट्रांसफर करना चाहता है तो देखिए Buyucoin पर BEP20 यहाँ पर देखिए सपोर्ट नहीं करते हैं। तो वो क्या करते हैं, वहां से इथीरियम का एड्रेस कॉपी करते हैं और यहाँ पर वॉलेट में आने के बाद LPNT BSC से जब वो ट्रांसफर करते हैं उस वॉलेट के अंदर, अब यहाँ पर देखिए नेटवर्क जो आपने सेलेक्ट किया है यहाँ से तो आप भेज रहे हो LPNT BSC से, और जो आपने वहां पे एड्रेस सेलेक्ट किया था वो आपने इथीरियम का किया था। अब इस ट्रांजेक्शन में जो भी आपकी चीजें होंगी वो आपकी स्टक हो जाएगी, यानी जो भी अमाउंट आप यहाँ पर भेजोगे एक्सचेंज के ऊपर वो आपकी एक्सचेंज पर नहीं आएगी, वो आपका बीच में यहाँ पर स्टक हो जाएगा, जिसके कारण आपका जो फंड है यहाँ पर नुकसान में जा सकता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले रीड करनी है सभी की इंफॉर्मेशन, देन उसके बाद ही आपको यहाँ पर ट्रांसफर का जो सिस्टम है उसको यूज करना है। दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट गलती के बारे में। अब सभी को पता है कि प्रोजेक्ट की तरफ से हर किसी पर्सन को यहाँ पर हर महीने स्टेकिंग रिवॉर्ड आता है या फिर कोई अप्रेजल आता है। तो आईएनआर में जब हम कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ पर देखिए कई लोगों को प्रॉब्लम आती है आईएनआर में कन्वर्ट करते टाइम। तो वो क्या करते हैं, किसी अनऑथराइज पर्सन को यहाँ पर अपने एलपीएन टोकन ट्रांसफर कर देते हैं, जिसके कारण यहाँ पर देखिए उनका जो फंड है वो वहाँ पर देखिए नुकसान में जा सकता है। क्योंकि दोस्तों देखिए किसी भी मार्केट में अगर आप चले जाते हो तो वहाँ पर आपको कुछ फ्रॉड आदमी है वो मिलते हैं। तो यहाँ पर भी आपको दोस्तों हो सकता है कोई आपके पास मैसेज करे डिविडेंड विड्रॉल कराने के लिए, तो आपको ध्यान रखना है कि आप जिसको ट्रांसफर कर रहे हो उसको आप जानते हो तो तभी आप उसको ट्रांसफर करना, वरना आप उसको ट्रांसफर नहीं करना। दूसरी चीज इसमें यह आती है, अगर आपको ट्रांसफर करने हैं यानी आईएनआर आपको विड्रॉल करना है तो आप अपने जो अभी आप चार एक्सचेंजेस है जहां पर LPNT रजिस्टर्ड है आप वहां पर जाकर सेल कर सकते हो अपने एलपीएन टोकन को और आईएनआर में आप अमाउंट ले सकते हो। सारी चीजें आपको चैनल के ऊपर मिल जाएगी कि आप आईएनआर में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो। किसी की भी हेल्प लेने की आपको कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आप खुद भी कर सकते हो दोस्तों। तो ये जो आपकी जो ये गलती आपको ये नहीं करनी है। अब नेक्स्ट गलती के बारे में हम बात कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है दोस्तों, यहाँ पर जो फिफ्थ पॉइंट है, जो मैंने आपको बताया था कि जो फिफ्थ पॉइंट होगा उसको आपको ध्यान से देखना है कि आखिरकार आपको ये जो पांचवी गलती है ये नहीं करनी है। तो आपको पता है कि जब आप यहाँ पर LPNT wallet create करते हो तो उस समय आपका वहां पर एक क्यूआर कोड आता है, प्लस आपको एक सेटअप की मिलती है। आपको क्या करना है, इन दोनों चीज़ों को आपको संभाल कर रखना है। आप किसी भी जगह आपको इसको सिक्योर करके रख सकते हो। सबसे पहला ऑप्शन आता है कि आप इसको जो सेटअप की मिलती है आपको, आप इसको यहाँ पर किसी नोटबुक में नोट आउट कर सकते हो, जिसके कारण अगर आपका जो क्यूआर कोड है अगर वो बाय चांस गुम हो जाता है फ्यूचर में, तो आप उस सेटअप की का यूज़ करके अपने अकाउंट का जो एक्सेस है वो आप किसी भी डिवाइस में आप दोबारा से ले सकते हो। अगर आपसे गुम हो जाते हैं क्यूआर कोड और सेटअप की, तो आप अपने अकाउंट का जो एक्सेस है वो नहीं ले पाओगे, क्योंकि इसमें आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। जो फंड आपने इन्वेस्ट किया है प्रोजेक्ट के अंदर वो आपका यहाँ पर देखिए लॉस हो सकता है। तो आपको ध्यान रखना है, जो आप क्यूआर कोड आप स्क्रीनशॉट लेते हो प्लस आपको जो सेटअप की होती है, इन दोनों चीज़ों को आपको संभाल के रखना है, क्योंकि आपको ये फ्यूचर में काम आने वाली है। जो आपका जो ताला है उसकी चाबी आप कह सकते हो ये सेटअप की और क्यूआर कोड है। तो दोस्तों देखिए, मैंने आपको टोटल इस वीडियो के अंदर जो पांच गलतियां हैं, मेजर जो गलतियां करते हैं लोग, ये पांच गलतियां मैंने आपको बताई है कि कौन-कौन सी करते हैं। तो आपको इन पांच गलतियों को अवॉइड करना है, जिससे कि आपका जो फंड है, जो प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्ट किया हुआ आपने, वो आपका सेफ रह सके। दोस्तों अगर आपको वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंड्स में शेयर करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों देखिए अगर आप इस वीडियो को शेयर करते हो और किसी को ये चीज़ें समझ में आ जाती है तो आने वाला जो नया इन्वेस्टर होगा वो ये नई गलतियां नहीं करेगा, जिससे कि उसका जो फंड है वो यहाँ पर सिक्योर रह सकता है। तो दोस्तों अगर आपको और किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो मुझे आप कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, तो डेफिनेटली मैं आपके लिए वीडियो लेके आऊँगा। तो दोस्तों चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।